कांग्रेस ने छोड़ा अखिलेश यादव का साथ, योगी के साथ दिखा BSP और RLD समेत पूरा विपक्ष। भाजपा विधायकों के साथ विपक्ष के नेताओं का वीडियो सामने आया तो चौंक गए लोग। योगी से हाथ मिलाते नजर आए विपक्षी सूरमा। अखिलेश यादव ने बनाई दूरी, सपा का कोई भी नेता नहीं पहुंचा। यूपी की सियासी तस्वीर अब पलटती जा रही। लोकसभा चुनाव से पहले यूपी में विपक्षी एकता का नारा अब टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। भाजपा विरोध के स्वर सपा की ओर से तो तल्ख हैं, लेकिन बाकी विपक्षी दल अब भाजपा के साथ खड़े नजर आ रहे हैं। 2-3 दिनों में ही यूपी की सियासी तस्वीर काफी कुछ बदल चुकी है। पहले जयंत चौधरी की पार्टी RLD ने अपना रुख पूरी तरह से बदला और अब बसपा और कांग्रेस विधायकों का मन भी बदला बदला दिखाई दे रहा है। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद से देश के कोने कोने से लोग रामलला के दर्शन करने पहुंच रहे हैं। इसमें कई अभिनेताओं के नाम भी शामिल हैं। वहीं अब UTTARPRADESH विधानमंडल का काफिला आज लखनऊ से अयोध्या पहुंचा, जिसमें विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना भी दिखाई दिए। साथ ही सीएम योगी के साथ साथ पक्ष और विपक्ष के तमाम विधायक एक साथ नजर आए। बस में सवार होकर अयोध्या पहुंचे ये विधायक सियासी लड़ाई छोड़कर एक दूसरे के साथ घुले मिले दिखाई दिए। बीजेपी के सभी विधायक, बसपा के इकलौते उमाशंकर सिंह और कांग्रेस और RLD के नेता भी शामिल नजर आए। हालांकि समाजवादी पार्टी का कोई भी नेता इस दौरान नहीं आया। समाजवादी पार्टी ने विधानसभा अध्यक्ष का निमंत्रण ठुकरा दिया था। हालांकि सपा के अलावा सभी अन्य दल राम मंदिर के दर्शन करने अयोध्या पहुंचे। बजट सत्र के दौरान विधानसभा अध्यक्ष ने नेता प्रतिपक्ष को अयोध्या जाने का निमंत्रण दिया था। इस पर अखिलेश यादव ने कहा था कि हमें भगवान श्री राम बुलाएंगे तभी हम जाएंगे। इस पर सीएम योगी ने निशाना भी साधा था और कहा था कि अध्यक्ष जी ने आपको निमंत्रण दिया था, आपने नकार दिया, आप अयोध्या नहीं, आप तो ब्रिटेन जाते हैं। इंडिया गठबंधन के तहत माना जा रहा था कि UTTARPRADESH के तमाम विपक्षी विधायक अखिलेश यादव को लीडर मानते हुए उनके निर्देशों का पालन करेंगे, लेकिन अखिलेश यादव ने सपा विधायकों को तो अयोध्या जाने से रोक दिया, लेकिन इंडिया गठबंधन में शामिल कांग्रेस और RLD के विधायक भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े दिखाई दिए हैं। कहा जा रहा है कि UTTARPRADESH में अब पूरा विपक्ष राम मंदिर के मुद्दे पर भाजपा के साथ है, इसलिए अखिलेश यादव अकेले पड़ सकते हैं। हालांकि समाजवादी पार्टी इसे दूसरे नजरिए से देख रही है। समाजवादी पार्टी का मानना है कि UTTARPRADESH में अब दो ही सियासी ताकतें बची हैं, एक भाजपा और दूसरी सपा। भाजपा के खिलाफ में पड़ने वाला सारा वोट अब समाजवादी पार्टी के खाते में जाएगा और यही रणनीति भारतीय जनता पार्टी पर भारी भी पड़ सकती है। विधानसभा अध्यक्ष के निमंत्रण और समाजवादी पार्टी के नकारात्मक रवैये को देखते हुए अब डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा कि राम मंदिर में रामलला विराजमान हो चुके हैं, हर किसी को उनके दर्शनों का सौभाग्य मिल रहा है। ऐसे में पता नहीं क्यों समाजवादी पार्टी इससे दूर रहना चाहती है। उन्होंने कहा कि जो अयोध्या नहीं जाएगा वो विधानसभा से साफ हो जाएगा। Bureau report.